Hello everyone, welcome to Mimi skin care. आज मैं मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल के face pack के बारे में बताऊंगा। मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल की स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माने जाते हैं, इसलिए अगर आप इस मिश्रण का उपयोग करते हैं तो इसमें स्किन संबंधी कई परेशानियां दूर होती है, साथ ही स्किन हाइड्रेट भी रहती है। ख़ास बात यह है कि इसे ऑयली, ड्राई, नॉर्मल सभी प्रकार की त्वचा वाले इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मिश्रण को चेहरे पर लगाने से त्वचा पर ग्लो भी आता है। मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल का face pack बनाने के लिए दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी और दो बड़ा चम्मच गुलाब जल मिला ले। इसका एकदम चिकना पेस्ट तैयार करना चाहिए। जब पेस्ट तैयार हो जाए तो चेहरा को साफ पानी से धोकर इस पेस्ट को चेहरे पर लगा लेना चाहिए। पंद्रह या बीस मिनट बाद जब सूख जाए तो साफ पानी से चेहरा धो लेना चाहिए। अगर आपके pimples की प्रॉब्लम है तो मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल का face pack चेहरे पर लगाए, इससे pimples की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। इस face pack से oily skin वालों की भी परेशानियां दूर होंगे। मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल का face pack चेहरे पर लगाने से चेहरे की गंदगी साफ होती है। चेहरे की गंदगी साफ होने की वजह से चेहरे पर निखार आता है। इसके लिए हफ्ते में एक बार इस face pack का इस्तेमाल करना चाहिए। सिर्फ स्किन को चिकना और चमकदार बनाता है, बल्कि DARK SPOT को भी दूर करता है। स्किन टोन को सुधारने में भी मदद कर सकती है। ये आपकी स्किन से हर किस्म की ऑयल, धूल, मिट्टी, मृत कोशिकाओं को हटाने में मदद करती है। ये सूर्य की यूवी किरणों और प्रदूषण से होने वाले नुकसान की भरपाई में भी मदद करती है। बहुत ज़्यादा मुहासे होने पर स्किन में होने वाली जलन को रोकने में भी मुल्तानी मिट्टी बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। ये स्किन को ठंडक भी देती है। ये ढीली स्किन को टाइट देने में भी मदद करती है। इसके नियमित इस्तेमाल से रिंकल्स और स्किन के ढीलापन को दूर करने में मदद मिलती है। oily skin वालों के अलावा ड्राई स्किन या नॉर्मल स्किन वालों के लिए भी मुल्तानी मिट्टी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। home made रेमेडी जानने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।